Hello everyone, I welcome you on our YouTube channel. और आज हम बात करेंगे अपनी class 12 की political science की दूसरी बुक के चैप्टर नंबर दो नियोजित विकास के बारे में। बिल्कुल डिटेल में जानेंगे चैप्टर को और साथ ही साथ इसके नोट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में हमेशा की तरह मिल जाएंगे। और ये इस चैप्टर का दूसरा पार्ट होने वाला है, तो इसके पार्ट वन का जो लिंक है वो आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पार्ट को देखने से पहले उसको ज़रूर देखें, तभी आपके सारे डाउट्स अच्छे से क्लियर हो पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके अंदर हमें सबसे पहले बात करनी है पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। काफ़ी टॉपिक्स हमने पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिए थे, जैसे कि भारत की आर्थिक व्यवस्था क्या थी, योजना आयोग क्या था, नियोजन क्या होता है, समाजवादी पूंजीवादी व्यवस्था क्या थी, मिश्रित व्यवस्था क्या थी, ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे पंचवर्षीय योजनाएं क्या थी, हरित क्रांति क्या थी, किस तरीके से भारत ने अपना विकास किया, क्या क्या समस्या आई और उन्हीं पर हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। तो आज हमें बात करनी है पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि हमारे देश के अंदर पंचवर्षीय योजनाएं कौन बनाता है, योजना आयोग, जिसे बदलकर अब नीति आयोग कर दिया गया। तो एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखें। तो पहली पंचवर्षीय योजना कब बनी, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के लिए, यानी उन्नीस सौ पचास में योजना आयोग बनाया गया था, जैसा कि मैंने बताया था आपको। और उसके बाद पहली पंचवर्षीय योजना बनी नाइनटीन फिफ्टी वन से नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के लिए। ठीक है, तो भारत में पहली पंचवर्षीय योजना को उन्नीस सौ इक्यावन में लागू किया गया और ये योजना उन्नीस सौ छप्पन तक चली। अब इस योजना के जो मुख्य योजनाकार थे वो के एन राजन, के एन राज थे। इनका नाम आपको याद रखना है, कभी-कभी एक मार्क्स में पूछ लिया जाता है। इस योजना के उद्देश्य क्या थे, सबसे पहले तो इसमें कृषि पर ध्यान केंद्रित किया गया। साथ ही साथ दूसरा इसका उद्देश्य था कि देश को गरीबी से बाहर निकालना, यानी जो हमारा देश था वो गरीबी से जूझ रहा था। हमने पुरानी वीडियो में डिस्कस किया था कि क्या स्थिति थी, तो वो गरीबी से जूझ रहा था, तो उसे गरीबी से बाहर निकालना क्या था, बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। साथ ही साथ भूमि सुधार करने थे, इनके बारे में भी हम डिटेल में देखेंगे। आगे देखते हैं। इसके बाद जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी वो इसके ठीक बाद बनी, यानी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से सिक्सटी वन के लिए, पाँच पाँच साल के लिए। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना को उन्नीस सौ छप्पन में लागू किया गया और ये कब तक चली, उन्नीस सौ इकसठ तक, यानी नाइनटीन सिक्सटी वन तक। इस योजना के जो मुख्य योजनाकार थे वो कौन थे, पी सी महालनोबिस, इनका नाम भी आपको याद रखना है। इसके उद्देश्य क्या थे, अब इसके अंदर कृषि से ध्यान हटाकर किस पर ध्यान देना शुरू किया, उद्योगों पर। तो जैसे पहली पंचवर्षीय योजना में किस पर ध्यान दिया था, कृषि पर, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में किस पर ध्यान देना शुरू किया गया, उद्योगों पर। तो इसमें क्या हुआ कि बड़े उद्योगों का विकास करने की कोशिश की गई, देशी उद्योगों को बढ़ावा दिया गया, यानी ऐसे उद्योगों को बढ़ावा दिया गया जो क्या थे, हमारे देश के ही थे। ठीक है, आयात को कम करना और निर्यात को बढ़ाने की कोशिश की गई। आयात का मतलब होता है कि मान लीजिए हम बाहर के देश से कुछ अपने देश में मंगा रहे हैं, और निर्यात का मतलब होता है हम यहाँ से बाहर भेज रहे हैं। तो हमारे लिए फ़ायदेमंद है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बेचें, ना कि बाहर से मंगाएं। तो ऐसे में भारत ने क्या किया, आयात को कम करने की कोशिश की, निर्यात को बढ़ाया, ताकि क्या हो सके, हम ज़्यादा सामान बाहर बेचें और कम सामान बाहर से ख़रीदें। ठीक है, नेक्स्ट क्या था इसके अंदर कि आधारिक संरचना। आधारिक संरचना क्या होती है, जो ज़रूरी होती है, जैसे कि बिजली हो गया, यातायात हो गया, इस्पात, संचार आदि की व्यवस्था, इन सब का क्या करना, विकास करना। तो ये किस में किया गया, दूसरी पंचवर्षीय योजना में इस पर ध्यान दिया गया।
इसके अंदर हुआ क्या, देखिए कृषि की क्या क्या समस्याएं थी हमारे देश के यानी देश के सामने उस समय। तो सबसे पहली समस्या थी ज़मींदारी व्यवस्था की, ज़मींदार वगैरह हुआ करते थे, आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि ज़मींदार हुआ करते थे, ठीक है, तो उनकी समस्या थी। नेक्स्ट क्या था कि सिंचाई की सुविधाओं का अभाव था। अब देखिए कृषि करने के लिए सिंचाई करनी पड़ती है ना, ठीक है, तो वो सिंचाई की सुविधाएं नहीं थी, तो इस वजह से क्या होता था, जो किसान थे वो वर्षा पर निर्भर रहते थे, ठीक है। वर्षा पर निर्भर रहने की वजह से अगर कभी अच्छी बारिश हुई तो अच्छी कृषि हुई, ठीक है, तो अच्छा खाद्यान्न हुआ, पर अगर नहीं हुई तो तो फिर उस स्थिति में कृषकों को नुकसान होता था, देश को नुकसान होता था। तो इसी वजह से सिंचाई की सुविधाएं नहीं थी, वर्षा पर निर्भरता थी। निम्न उत्पादकता थी। निम्न उत्पादकता का मतलब है कि मान लीजिए एक एकड़ की ज़मीन के अंदर मान लो मैं सौ टन गेहूँ उगा सकता हूँ, कितना, सौ टन, पर अच्छे बीज ना होने की वजह से या व्यवस्था अच्छी ना होने की वजह से या मिट्टी का प्रकार के हिसाब से फसल ना उगाने की वजह से जो मेरा गेहूँ है ना वो सिर्फ कितना उगता है, सत्तर टन, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं हम क्या, निम्न उत्पादकता। यानी किसी वजह से अगर हम अपनी पूर्ण एफिशिएंसी पे काम ना करें, कहने का मतलब है कि जितना उत्पादन हम कर सकते हैं उतना ना करें, तो उसी को बोला जाता है क्या, निम्न उत्पादकता। साथ ही साथ क्या था, खंडित जोते थे। खंडित जोते का मतलब कि एक ही खेत को ना छोटे छोटे हिस्सों में बांट दिया गया था और अलग अलग लोगों को क्या किया गया था, दे दिया गया था, तो जिससे क्या होता था कि उत्पादकता में कमी आती थी, ठीक है। तो इन सब समस्याओं का समाधान किया गया। कैसे किया गया, भूमि सुधार के द्वारा। भूमि सुधार या कृषि सुधार इन्हें हम कह सकते हैं। तो पहला क्या किया गया कि ज़मींदारी प्रथा समाप्त कर दी गई, ज़मींदारों को हटा दिया गया। दूसरा किया गया कि सिंचाई के लिए बांध बनाए गए ताकि हर खेत के अंदर अच्छे से सिंचाई हो सके और वर्षा पर निर्भरता समाप्त हो सके। वर्षा पर निर्भरता कम करने के लिए क्या किया गया, सिंचाई की व्यवस्था को सुधारा गया। उत्पादकता बढ़ाने के लिए अच्छी किस्म के बीज और उर्वरक उपलब्ध कराया गया। मैंने आपको बताया ना कि कम उत्पादकता क्या होती है, तो उसी को क्या करने के लिए, सुलझाने के लिए, उत्पादकता को बढ़ाने के लिए अच्छी किस्म के बीज और उर्वरक उपलब्ध कराए गए। साथ ही साथ खंडित जोतों को समाप्त किया गया। यानी मान लीजिए बहुत सारे छोटे छोटे खेत थे, ठीक है, तो उन सबको मिलाकर एक खेत बना दिया गया। अब इसे समझने की कोशिश कीजिए। देखिए मान लीजिए बहुत सारे छोटे छोटे खेत हैं, तो उस स्थिति में यहाँ पर वो बाड़ लगाएंगे ना, यानी वो जो लोहे की रस्सी वगैरह लगाते ताकि कोई आ ना सके, यहाँ पर भी लगाएंगे, तो इससे क्या होगा, ये दोनों जगह वेस्ट हो जाएंगे। पर अगर हम इन्हें मिलाकर एक बड़ा खेत बना दें तो ये जगह पर भी हम क्या कर सकते हैं, खेती कर सकते हैं। साथ ही साथ लोग एक साथ काम करेंगे तो उत्पादकता क्या होगी, ज़्यादा अच्छी होगी। तो इन्हीं सब वजहों से क्या किया गया, खंडित जोतों को ख़त्म किया गया और बड़े बड़े खेत बनाए गए, ठीक है। पर इससे हुआ क्या, देखिए हमारे, मैंने आपको बताया कि पहली पंचवर्षीय योजना में तो कृषि पर ध्यान दिया और दूसरी पंचवर्षीय योजना में किस पर ध्यान दिया, उद्योगों पर। अब दूसरी पंचवर्षीय योजना के अंदर उद्योगों पर ध्यान देने की वजह से क्या हुआ, कृषि की हालत ख़राब हो गई। यानी दूसरी पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली, 56 से लेकर 61 तक। तो 61 के बाद क्या हुआ, कृषि की हालत ख़राब हो गई, क्योंकि कृषि पर ध्यान नहीं दिया गया था पाँच साल। तो क्या क्या हुआ नुकसान, देखिए भारत में खाद्यान्न संकट आ गया, क्योंकि कृषि की हालत ख़राब हुई तो खाने के लिए तो कुछ मिलेगा नहीं ना, यानी अनाज की कमी हो गई। तो भारत में क्या आ गया, खाद्यान्न संकट आ गया। कब आ गया, 1961 के बाद, यानी 1960 के दशक में।
तो क्या हुआ कि देखिए दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों पर ध्यान देने के कारण भारत में खाद्यान्न की कमी हो गई। अब उन्नीस सौ बासठ में जैसा कि हमें पता है कि चीन से युद्ध भी हुआ था हमारा, तो इस वजह से भी भारत को नुकसान हुआ। और साथ ही साथ अब हमें क्या करना पड़ा, हमें अमेरिका से खाद्यान्न मंगाना पड़ा, यानी गेहूँ वगैरह हमें अमेरिका से मंगाना पड़ा क्योंकि हमारे यहाँ तो था नहीं। तो इस स्थिति में क्या करने लगा, अमेरिका दबाव बनाने लगा, ठीक है, क्योंकि भारत तो गुटनिरपेक्ष था ना, ठीक है। तो इस स्थिति से अमेरिका क्या करने लगा, दबाव बनाने लगा भारत के ऊपर। तो भारत के आगे बस अब एक ही रास्ता था कि किसी भी तरीके से वो खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर बने, वरना उसके लिए समस्याएं डेफिनेटली बढ़ने वाली थी। तो इसी चीज़ को देखते हुए क्या किया गया, हरित क्रांति लाई गई। हरित क्रांति लाने के प्रयास किए गए। हरित क्रांति क्या होती है, बेसिकली हरित क्रांति का मतलब होता है जब फसलों का उत्पादन एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, ठीक है। तो हरित क्रांति उस दौर को कहा जाता है जब भारत में खाद्यान्न उत्पादन में एकदम से क्या हुई, अत्याधिक वृद्धि हुई। ये दौर था उन्नीस सौ चौंसठ से सड़सठ का, यानी सिक्सटी फोर से लेकर सिक्सटी सेवन का। अब बात आती है कि हरित क्रांति आई कैसे। तो देखिए हुआ क्या कि देश में खाद्यान्न की बढ़ती समस्या को देखते हुए सरकार ने खाद्यान्न उत्पादन की वृद्धि पर ध्यान देना शुरू किया, ठीक है। उसके लिए सरकार ने क्या किया कि अच्छी किस्म के बीज उपलब्ध कराए किसानों को, ठीक है। किसानों को भूमि अनुसार उत्पादन की सलाह दी। देखिए मान लीजिए एक ज़मीन है और दूसरी ज़मीन है, तो दोनों के अंदर क्या होगा, कुछ डिफरेंस होगा ना। यहाँ की मिट्टी अलग हो सकती है, यहाँ की मिट्टी अलग। अगर हम दोनों जगह सेम फसल उगाएंगे तो ऐसा हो सकता है यहाँ पर ज़्यादा उत्पादकता हो, यहाँ पर कम हो। तो ऐसे में सरकार ने बोला कि जैसी आपकी मिट्टी है ना उसी हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, उत्पादन करना चाहिए, ठीक है। तो भूमि अनुसार उत्पादन की सलाह दी गई। साथ ही साथ किसानों को और अधिक सहायता उपलब्ध कराई गई ताकि वो और ज़्यादा क्या कर सके, अच्छे से उत्पादन कर सके। तो इससे हुआ क्या, इससे ये हुआ कि खाद्यान्न उत्पादन में एकदम से वृद्धि हो गई। खाद्यान्न उत्पादन में भारत क्या बना, आत्मनिर्भर बना, यानी सेल्फ डिपेंडेंट बन गया। साथ ही साथ में कृषि में नई तकनीक का प्रयोग होना शुरू हो गया, ठीक है। मध्यम कृषक वर्ग का उदय हुआ, यानी जो ना तो गरीब था ना बहुत ज़्यादा अमीर था, तो एक मध्यम दर्जे का कृषि वर्ग उभरा और कृषि में व्यापारीकरण की शुरुआत हुई, ठीक है। तो अब क्या होने लगा, कृषि करने के बाद किसान उसे मंडियों में ले जाकर बेचकर उससे पैसा भी कमाने लगे, तो व्यापारीकरण की शुरुआत हुई। इसके कुछ नकारात्मक प्रभाव भी हुए। नकारात्मक प्रभाव क्या क्या हुए, यानी नुकसान क्या हुआ। सबसे पहली चीज़ तो केवल कुछ फसलों जैसे कि चावल और गेहूं में ही क्या हुआ, वृद्धि हुई, सब में वृद्धि नहीं हुई। इसका जो प्रभाव था वो भी कुछ क्षेत्रों तक सीमित रहा, जैसे कि उत्तर प्रदेश और पंजाब में, पूरे देश में इसका प्रभाव नहीं रहा। साथ ही साथ अमीर और गरीब किसानों के बीच में क्या हो गया, अंतर बढ़ गया। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक मध्य वर्ग उभरा तो गरीब किसानों से उसकी दूरी बढ़ गई। और क्या हुआ कि हरित क्रांति का फ़ायदा संपूर्ण भारत को नहीं हुआ, यानी पूरे भारत को इससे फ़ायदा नहीं मिला। नेक्स्ट अगर हम देखें तो मुख्य विवाद क्या थे उस दौर के। मुख्य विवाद देखिए आपको ये लिखना है, पहले तो कृषि बनाम उद्योग था, ठीक है। तो हुआ क्या, देखिए जैसे मैंने आपको अभी तक पढ़ाया है कि आज़ादी के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि तथा उद्योग दोनों की हालत ख़राब थी, ठीक है। वैसे तो कृषि पर देश लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या निर्भर थी, फिर भी देश में कृषि की क्या थी, हालत बहुत ख़राब थी। कहने मतलब सत्तर परसेंट जो लोग थे वो किसमें लगे थे? कृषि में। पर फिर भी कृषि की स्थिति क्या थी? बहुत ज़्यादा खराब थी। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो औद्योगिक क्षेत्र की हालत तो कृषि से भी ज़्यादा ख़राब थी, यानी वैसे ही उसके अंदर लोग कम लगे थे, प्लस आधारिक संरचना नहीं थी, यानी बिजली की व्यवस्था, बाजार वगैरह कुछ नहीं था, और उद्योगों का विकास वैसे ही नहीं हुआ था अंग्रेज़ों की वजह से, तो स्थिति और ज़्यादा ख़राब थी। अब दोनों ही क्षेत्रों का अपनी अपनी ज़रूरत है, ठीक है, और दोनों ही क्षेत्रों का विकास करना बहुत ज़रूरी है। ऐसे में सबसे बड़ी समस्या यही थी कि आखिर किस क्षेत्र को कितना महत्व दिया जाए, यानी किस पर पहले ध्यान दिया जाए, क्योंकि हमने देखा पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि पर ध्यान दिया तो उद्योग पिछड़ गए, दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों पर ध्यान दिया तो कृषि पिछड़ गई, यहाँ तक कि सरकार को और प्रयास करके हरित क्रांति की स्थिति पैदा करनी पड़ी, ठीक है। तो दोनों पर ही ध्यान देना ज़रूरी था। तो सबसे पहली समस्या तो यही थी कि आखिर किस पर ध्यान दिया जाए, ठीक है। अब कृषि पर ध्यान देने की वजह से क्या हुआ, औद्योगिक क्षेत्र पिछड़ जाता था, और अगर औद्योगिक क्षेत्र पर ध्यान देते थे तो कृषि पिछड़ जाती थी। अब कृषि ज़रूरी थी खाद्यान्न के लिए और कच्चे माल के लिए, क्योंकि मान लो कंपनियाँ हैं तो कंपनियों के अंदर कच्चा माल भी तो कृषि से ही आएगा ना, तो इसीलिए कृषि ज़रूरी थी। मान लो बहुत सारी कंपनी खोल दो, कच्चा माल ही ना हो तो क्या करोगे, तो कृषि ज़रूरी थी, साथ ही साथ खाने के लिए भी कृषि ज़रूरी थी, ठीक है। जबकि विकास के लिए, ठीक है, और देश को आगे बढ़ाने के लिए उद्योग ज़रूरी थे। तो दोनों ही तरफ क्या हो गई, सरकार फंस गई। तो यही सबसे बड़ी समस्या थी योजना बनाने की कि किस पर कितना ध्यान दिया जाए। नेक्स्ट अगर हम देखें तो नेक्स्ट समस्या ये थी कि आखिर किस क्षेत्र को ज़्यादा महत्व दिया जाए, प्राइवेट सेक्टर को या गवर्नमेंट को, यानी निजी क्षेत्र को या सार्वजनिक क्षेत्र को। तो ये भी एक बहुत गंभीर समस्या थी। देखिए जैसा हमें पता है, हमने पढ़ा था पिछली वीडियो के अंदर कि भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था अपनाई, जिसमें निजी क्षेत्र भी था और सार्वजनिक क्षेत्र भी था, ठीक है। अब इस व्यवस्था की सबसे बड़ी समस्या ये थी कि किस तरीके से दोनों क्षेत्रों का विकास किया जाए, ठीक है, क्योंकि सार्वजनिक क्षेत्र क्या करता, सामाजिक कल्याण को बढ़ाता, पर इसके अंदर भ्रष्टाचार और निम्न उत्पादकता जैसी समस्याएं थी, जबकि निजी क्षेत्र में भ्रष्टाचार और निम्न उत्पादकता तो नहीं थी, पर इसके द्वारा समाज कल्याण करना क्या था, बहुत ज़्यादा मुश्किल था। हाँ, पर इससे विकास तेज़ी से होता। तो इसीलिए योजनाकारों के लिए निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र भी क्या रहा, एक समस्या बना रहा। आगे अगर हम देखें तो इस वीडियो का पार्ट वन ज़रूर देखें, ये आपका चैप्टर बिल्कुल क्लियर हो गया, ठीक है। इसके अंदर अब कोई भी पॉइंट लेफ्ट नहीं है, ठीक है। नोट्स का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर नहीं होगा तो कुछ दिन में अपडेट हो जाएगा, तो एक बार दोबारा विजिट कीजिएगा। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ऐसे ही और वीडियोस के लिए, और एक लाइक छोड़कर जाइए क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है ऐसी और वीडियोस बनाने के लिए। So thank you very much.